भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में मील का पत्थर था चंपारण सत्याग्रह। महात्मा गांधी की अगुवाई में बिहार के पूर्वी चंपारण ज़िले के मोतिहारी में नील किसानों ने विद्रोह किया था। ये ब्रिटिश शासन का पहला बड़ा सामूहिक विरोध था। 1915 में दक्षिण अफ्रीका से लौटने के साथ नील आंदोलन के साथ महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता आंदोलन में कदम रखा था। ऐतिहासिक विरोध की याद में मोतिहारी में एक पार्क और एक म्यूज़ियम बनाया गया। इसमें सत्याग्रह की तस्वीरें और उस दौर से जुड़े सामान हैं।
साउथ अफ्रीका से वापस लौटने के बाद चंपारण ही यह वह जगह है जिसने गांधी जी को महात्मा बनाया।
पूर्वी चंपारण के नील आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार अहिंसा का प्रयोग किया था। बाद में उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ स्वतंत्रता संग्राम में अहिंसा का बेहद असरदार तरीके से इस्तेमाल किया।
चंपारण की धरती में गांधी का जो एक एक असर है, क्योंकि गांधी चंपारण के लोग बड़े त्राही थे, बड़े कष्ट में थे। तो गांधी ने आकर के यहाँ पर सराहा दिया, ये देश में पहला नेता वो है जिसने उस वक्त लोकमान्य तिलक, गोखले सब लोग थे, लेकिन उन लोगों ने कोई नहीं किया था। लेकिन एक गांधी ने हिम्मत किया और आकर के आकर के और एक आंदोलन छेड़ा और आंदोलन में सफलता मिली।
सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी ने अंग्रेज़ों के आदेश के बावजूद चंपारण से जाने से इनकार कर दिया था। इस घटना की याद में 48 फुट ऊँचा सत्याग्रह स्तंभ बनवाया गया है।
सम्मन उनको दिया गया कि आप तुरंत चंपारण छोड़ के चले जाइए। इसके लिए उन्हें 18 अप्रैल को जो है एसडीओ कोर्ट में, अदालत में पेशी हुई उनकी। 18 अप्रैल 1917 की दोपहर 12 बजे 12 बजे इस जगह पर एसडीओ न्यायालय था और जो पीछे जो पिलर आप देख रहे हैं, ये ये ठीक वही जगह पे वो पिलर बना हुआ है जहाँ पर कोर्ट का डॉक था, जहाँ गांधी जी खड़े होकर अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया था कि मैं यहाँ किसानों का हाल जाने बगैर चंपारण छोड़कर नहीं जाऊँगा।
मोतिहारी के इतिहास के बारे में सिर्फ़ गांधीवादी इतिहासकार ही नहीं, बल्कि युवा रैपर्स भी जागरूकता फैला रहे हैं।
हम एक लाइन है मेरे रैप में कि जैसे सत्याग्रह के शुरुआत जिससे हिंदुस्तान आज़ाद, अंग्रेज अंग्रेज़ खिलाफ पीस का किया शुरुआत, तब गांधी जी अकेले और चंपारनी उनके साथ। गांधी जी अकेले ही आए थे चंपारण में, मगर चंपारनी उनके साथ मिल के और सत्याग्रह का शुरुआत करके हिंदुस्तान को आज़ाद किए थे। ये सब हम लोगों को इतिहास बता रहे हैं सर।
गांधीवादी रोजमर्रे की ज़िंदगी में महात्मा गांधी के अहिंसा दर्शन और दूसरे सिद्धांतों के पालन पर ज़ोर देते हैं। उन्हें अफसोस है कि आज की तारीख में गांधीवादी आदर्शों को नजरअंदाज किया जा रहा है।
जो विवेकशील लोग हैं, जो समझदार हैं, वो आज भी गांधी के साथ हैं। लेकिन जो लोग हल्का और चाहते हैं राजनीति में थोड़ा फ़ायदा लेना, नाजायज़ फ़ायदा लेना, वे तरह तरह की पार्टियाँ में बन करके और बातें करते हैं। जो असली बात तो देश में, देश के हक में, देश के करने के लिए, वो गांधीवादी, वो चंपारण में है।
गांधी जी की जो शिक्षा है अहिंसा सत्य और हिंसा की शिक्षा, वो अभी सारी दुनिया में बहुत ज़रूरी हो गई है और चंपारण में उन्होंने सत्य का प्रयोग, अहिंसा का प्रयोग किया था और इसलिए इसको जितना से जितना प्रमोट किया जाए यहाँ की चीज़ों को, गांधी जी की से जुड़ी हर चीज़ को, जिससे गांधी जी और गांधी जी का विचार दोनों प्रमोट होगा। और आज गांधी जी के विचार को प्रमोट करने की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि हम धीरे धीरे इतने ज़्यादा विलासिता में खोए जा रहे हैं कि हम जो है वास्तविकता से दूर होते जा रहे हैं।
गांधीवादियों का कहना है कि बेशक कई लोग इस जगह को तीर्थ मानते हैं, फिर भी गांधी विचार और इस जगह के बारे में खासकर युवाओं में जागरूकता फैलाने की ज़रूरत है।